नमस्कार। आज हम आपके सामने दर्शन जी के साथ एक नया कार्यक्रम पॉडकास्ट लेकर आए हैं। इस कार्यक्रम में हम दर्शन जी के सर्वप्रथम स्वागत करते हैं। नमस्ते दर्शन जी।
हाँ जी, नमस्कार।
दर्शन जी, मानव जीवन में अध्यात्म की आवश्यकता क्या है? हर आदमी खाए पिए ऐश आराम करे तो यही जीवन नहीं है?
हाँ, जीवन तो यही है, खाए पिए ऐश करें प्रसन्न रहें, क्योंकि प्रसन्न होना ही जीवन का सबसे बड़ा उद्देश्य है। मगर आप प्रसन्न कहाँ होते हो? आप खाए पिए ऐश करके आप कहाँ रह पाते हो और कौन खुशी रह पाया है इस जीवन में? अगर कोई खुशी रह पाता इस तरह खाए पिए और प्रसन्न रहे तो फिर अध्यात्म की कोई आवश्यकता नहीं होती। अध्यात्म की आवश्यकता ही यहाँ इसलिए होती है क्योंकि लोग खाए पिए ऐश करके रह नहीं पाते, वो प्रसन्न हो नहीं पाते। और ये प्रसन्न क्यों नहीं हो पाते? क्योंकि जो प्रसन्न होना चाहता है उसको पता नहीं वो कौन है, उसको खुद का पता नहीं है। तो जब आपको खुद का पता नहीं होगा तो आप कैसे प्रसन्न रह पाएंगे? आपको अपना पता नहीं आप कौन हो, क्यों हो, किस लिए हो, तो आप अज्ञान में हो। तो अज्ञान में रहकर आप जीवन को कैसे प्रसन्नता के साथ रह पाएंगे? इसलिए अध्यात्म इसी बात का विषय है कि आपको प्रसन्न रखें तो आप तभी प्रसन्न हो सकते हैं, तभी संतुष्ट हो सकते हैं जीवन में, जब आप जान पाए कि आप कौन हो, क्यों हो, किस लिए हो, आपका स्वभाव क्या है।
जी जी जी
तो अध्यात्म इसलिए महत्वपूर्ण है।
जी। दर्शन जी, आप बता रहे हैं कि सामाजिक परिचय आदमी का असली परिचय नहीं है, तो आप समझाइए हमारा असली परिचय कैसे रूबरू हो सकते हैं?
हाँ, हमारा असली परिचय क्या है उसके साथ हमारा कनेक्शन स्थापित होने के लिए हमको सबसे पहले तो जो हमारा नकली परिचय है उसको छोड़ना होगा, उसको मिटाना होगा।
जी, मिटाना होगा।
जैसे जो हम कहते हैं, अपने को मानते हैं कि मैं इस नाम का हूँ, इस जाति का हूँ, इस धर्म का हूँ, इस लिंग का हूँ, उन सबों को सबको त्यागना होगा, उन मान्यताओं को त्यागना होगा, जानना होगा कि ये मेरा असली स्वभाव नहीं है, ये झूठ है।
जी
जब आप ऐसे कहेंगे, इस प्रक्रिया को अध्यात्म में कहते हैं, उपनिषद में कहते हैं कि ये नेति नेति प्रक्रिया है।
जी
इसमें आपको इनकार करते जाना है, जो आप नहीं हो उसको छोड़ के चले जाना है।
जी जी।
जो भी आप नहीं हो, जैसे आप नाम नहीं हो तो छोड़ना है, नाम को छोड़ देना है कि मैं नाम नहीं हूँ। तो आप आ, किसी धार्मिक धर्म के आप नहीं हो तो आपको छोड़ देना होगा कि तो आप इस धर्म के आप नहीं हो। ऐसे ही जाति लिंग जो भी है आपको सबको छोड़ना होगा। उसके बाद आप कहाँ आएंगे? अपने शरीर पर आएंगे, क्योंकि हम सबसे ज़्यादा अपने शरीर को ही मैं कहते हैं, अपने मन के विचारों को ही ज़्यादा हाँ प्रेम करते हैं, उसी को वैल्यू देते हैं।
शरीर शरीर को माया करते हैं जी, प्रेम करते हैं सब। जी
तो उसको भी मैं नहीं हूँ कहना होगा, क्योंकि ये शरीर मैं हूँ ये भाव भी एक मान्यता ही होता है, ये भी असल में तो होता नहीं है ना।
जी।
ये भी दूसरों ने ही हमको सिखाया है, दूसरों दूसरों ने हमको कहा कि तू ये है, तो हमने भी मान लिया कि हम ये शरीर है, तो इसलिए हम अपने को शरीर हूँ कहते हैं, मन हूँ कहते हैं।
ये जी
तो हम अभी शरीर और मन के साथ एकदम चिपक के बैठे हैं और मान रहे हैं कि ये शरीर और मन ही मैं हूँ, मगर ये ध्रुव सत्य नहीं है, ये आध्यात्मिक सत्य नहीं है। तो आपको पहले तो ये जो झूठी मान्यता है इसको छोड़ना होगा। तो नेति नेति प्रक्रिया के द्वारा आपको इस बात को, इस भ्रम को आपको तोड़ना होगा।
जी।
और ये ज्ञान मार्ग जो कहते हैं अध्यात्म में, वो आपको ये समझ देगा कि आप कहना बंद कर दोगे कि आप शरीर हो, मन हो, पद हो, नाम हो, कोई जाति हो।
जी जी ज्ञान।
तो इन सब को आप जब त्यागते जाएंगे त्यागते जाएंगे, जो अंत में जो आप बचेंगे वो आप हो।
अच्छा।
तो अध्यात्म में यही प्रक्रिया सिखाई जाती है।
जी जी।
तो आपको पहले कहते हैं कि आप ये भी नहीं हो, ये भी नहीं हो, ये भी नहीं हो, ये भी नहीं हो। अंत में जब आप कुछ भी नहीं हो, कहने के लिए कुछ भी बचेगा नहीं कि मैं ये हूँ, तब भी जो आप बचोगे तो वही आप हो सकते हैं और वही सच हो सकता है, है ना।
ज्ञान मार्ग से ही उपलब्धि कर सकते हैं।
हाँ, ये ज्ञान मार्ग और अध्यात्म में ध्यान जो कहते हैं हम, तो ध्यान से हम धीरे धीरे अपने साथ इसी तरह प्रैक्टिस करके ये बात हम जान सकते हैं, है?
जी। आध्यात्म। जी। ध्यान मार्ग। जी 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 जी।
तो ये
Darshan ji, हम अपने स्वयं को कैसे पहचान सकते हैं? हमारा जो सामाजिक परिचय है, पहचान के लिए वो काफ़ी नहीं है। परिचय, किसी आदमी का परिचय का आधारभूत तत्व क्या क्या हो सकता है?
हाँ, जो मैंने अभी बात बताई कि हमको खुद को हम जानते नहीं, इसलिए हम दुख में है, अज्ञान में है। तो यहाँ पर ये बात आएगी कि हम तो खुद को तो जानते ही हैं, या कौन नहीं जानता है खुद को। हर एक लोग कह रहा है कि उसका नाम क्या है, उसका जाति क्या है, धर्म क्या है, पेशा क्या है। तो हर एक लोग कह रहे होते हैं कि मैं ये हूँ वो हूँ, मगर ये जो परिचय होता है सामाजिक परिचय, ये परिचय झूठ परिचय हुआ होता है, क्योंकि जो उसका परिचय है बाहर से आया हुआ परिचय है, उसने खुद खुद वो कौन है उसने कभी जाना तो नहीं। तो उसको जो भी कहा गया है, जैसे कि उसका नाम कहा गया कि तू इस नाम का है, उसका धर्म कहा गया कि तू इस धर्म का है, उसका जाति कही, उसका लिंग कहा, उसको कहा कि तू महिला है पुरुष है, जो भी उसका परिचय है सामाजिक परिचय है, वो बाहर से उसको दिया हुआ परिचय है, खुद को उसने जाना नहीं नहीं ये परिचय। तो इस परिचय से उसका स्वयं का परिचय नहीं हो सकता और एक झूठ परिचय ही होगा। और ये काम चलाओ के लिए ये ठीक है कि आप ये महिला हो या पुरुष हो या इस जाति के हो उस जाति को हो, इस पद में हो उस पद में हो, मगर रियलिटी में तो आप ये कुछ भी नहीं हो। आपका जो नाम है वो तो किसी ब्राह्मण ने आपको दिया हुआ है, आपको तो नाम से पहले भी आप हो ना।
जी।
फिर भी जब आपका नारायण रखा गया नौ दस दिन के बाद, तब आपका वो नाम रखा, उसके पहले भी आप तो है।
जी
जैसे आप धनी हो तो आप कहते हो कि मैं धनी हूँ, मगर आप कभी गरीब भी हो जाओगे तब भी आप होगे, है ना। तो इसलिए जो भी परिचय हमारा समाज के द्वारा दिया हुआ होता है ना, वो झूठ होता है और वो परिवर्तनशील भी होता है। इसलिए उस परिचय को जान के हम स्वयं को जान नहीं सकते।
जी।
इसलिए हमारा जो असली परिचय है उसको जानना होगा और अध्यात्म हमको यही सिखाता है।
अच्छा जी। आप बता रहे हैं कि हर एक आदमी का अपना शरीर और मन उसका नहीं है, तो एक आदमी अपने समाज में कैसे जी सकता है, कैसे समाज में अपना बिना अपना परिचय बिना अपना जो आप नकली परिचय बोल रहा है, नाम, समाज, जात, धर्म।
बिना मैं के, हाँ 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 हम्म हम्म हाँ हाँ ये प्रश्न सबका है, जो भी अध्यात्म में आगे जाते हैं सबको ये भय या डर लगता है। जब अध्यात्म अध्यात्म का अर्थ होता है कि वो आपका मैं को मिटाने का काम। अध्यात्म का अर्थ है कि जो आप झूठा मैं मान के आए हो उसको मिटा देना है।
जी
तो हम तो उसी झूठे मैं में जीते हैं और हमको ये लगता है कि वही झूठा मैं ही समाज में सब कार्य कर रहा है। अगर वो नहीं बचेगा तो फिर समाज में कैसे वो जीवन निर्वाह करेगा, परिवार बच्चों को पहले कैसे पालन पोषण करेगा।
जी जी
तो इस भय के कारण बहुत सारे लोग अध्यात्म में जाते नहीं, जाते हैं तो भी वो वापस चले जाते हैं।
जी
मगर ये ऐसा ही प्रश्न है जैसे कोई अंधा कहे कि अगर मेरी आंख मिल जाए तो मैं कैसे देख लूँगा, है ना?
जी
क्योंकि जब अगर हम अपने को जान जाएं कि मैं कौन हूँ, जो जब अपने स्वभाव से हम परिचित हो जाएंगे तब तो पहली बात तो हम आनंदित हो जाएंगे, खुशी हो जाएंगे, हमारा दुख मिट जाएगा।
जी
तो दुख मिट जाएगा, हमको आनंद हो जाएगा, तो फिर उस आनंद में जीवन निर्वाह करने में और ज़्यादा मदद मिलेगी और सुगमता होगी। अभी तो हम जिस मई को लेके जीवन निर्वाह कर रहे थे वहाँ तो भय के साथ जीवन निर्वाह कर रहे हैं, दुख के साथ, परेशानी के साथ काम कर रहे हैं, और अपना जो काम है उस काम को भी हम प्रेम से कर नहीं पा रहे हैं, उसको भी एक बाध्यता के कारण कर पा रहे हैं, इसलिए हम काम में भी हम आनंद नहीं ले पा रहे हैं।
जी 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 जी
मगर जब हम स्वयं को जानेंगे, अपने मैं असली मैं के साथ हमारा हमारा जो संबंध होगा, उसके बाद हमको जीवन निर्वाह करने में और ज़्यादा सुगमता होगी और काम करने में हमको और आनंद भी आएगा।
जी आसानी।
तो इस भ्रम में पड़ने की कोई आवश्यकता नहीं कि अगर मैं मर जाऊंगा, नहीं बचूंगा तो मैं कैसे जीऊंगा।
जी जी
तो इसका उदाहरण मैं खुद भी हूँ, यहाँ आपसे बोल रहा हूँ, कर्म कर रहा हूँ।
जी
तो, तो ये जब आप करके देखेंगे तभी आपको पता चलेगा।
जी। ऐसे है तो आप बता दीजिए कि स्वयं को पहचानने को सबसे सरल मार्ग क्या है, क्योंकि आध्यात्म मार्ग तो बहुत जटिल मार्ग बताते हैं कभी लोग, कई लोग, बड़े बड़े साधकों अपने स्वयं को पहचानने में भी असमर्थ हो होता है।
हम्म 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 हाँ,
कैसे अपने को पहचानना है?
देखिए, अध्यात्म कोई जटिल बात तो नहीं होती, ये बहुत सरल ही बात होती है, मगर अध्यात्म को बहुत जटिल बना दिया गया और इसका मूल तीन कारण है।
जी
पहला कारण तो ये पंडितों ने, महात्माओं ने इसको जटिल बना दिया।
जी
जो पंडित और महात्मा हैं और जो व्यापारिक माइंड के लोग हैं, उन्होंने अध्यात्म को इतना बड़ा जटिल बना दिया कि तुम तो बहुत पापी हो, तुमको तो अपना पाप पखालने के लिए बहुत बड़ा बड़ा श्रम करना होगा और बहुत बड़ा बड़ा तपस्या करना होगा या कर्मकांड करना होगा, श्राद्ध करना होगा, दान दक्षिणा देना होगा, तो ही तुम्हारा पाप धुल सकता है।
तो इस तरह लोगों को, लोगों के मानसिकता को उन्होंने इस तरह भयभीत कर दिया। तो लोगों ने भी इस बात को मान लिया कि हाँ भाई ये तो गलत बात है, बहुत ये जटिल बात है।
जी।
तो लोग अब महात्माओं की पूजा पाठ करने के लिए चले गए और महात्मा जो कहते हैं वो कर्मकांड करने के लिए चले गए, मगर अध्यात्म जानने के लिए नहीं चले गए।
जी।
इसलिए जो कर्म हम कहते हैं अपने को धार्मिक हैं, हम कहते हैं अपने को हिंदू हैं, और हम जो हिंदू के ब्राह्मण हैं वो जो कहते हैं हम वो करते हैं, मगर हिंदू का जो शास्त्र है वेद उपनिषद गीता, वो हम कभी पढ़ते नहीं हैं।
जी।
जिसने कभी गीता देखा भी नहीं, उपनिषद के बारे में कभी सुना भी नहीं, ऐसे पंडितों को, ब्राह्मणों को हम अपने घर में यजमान के रूप में लेकर आएंगे।
जी। जी। जी।
यजमान कहते हैं, क्या कहते हैं, और वो जो कहेंगे, जो ब्राह्मण ने कहा वो स्वाहा, तो हम उसके काम करेंगे उसके अनुसार।
जी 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 यजमान जी।
मगर हम कभी भी गीता उपनिषद वेद इसको खोल के कभी भी देखेंगे नहीं।
जी।
तो इसीलिए अध्यात्म जटिल हो गया। आप अध्यात्म को समझना समझना चाहते ही नहीं हो, आप उपनिषद को पढ़ना चाहते ही नहीं हो। और अध्यात्म का सार तो उपनिषद में लिखा है ना, गीता में लिखा है।
जी।
वो महात्मा पंडित जो कर्मकांड करवाते हैं तो वहाँ तो लिखा नहीं है।
जी।
तो पहला तो कारण ये पंडित और महात्माओं के व्यापार के कारण है, और दूसरा कारण ये मनोवैज्ञानिक भी है, क्योंकि हम जिस बात को जटिल मानते हैं ना, तो वो बात जटिल हो जाती है।
जी।
पहले ही आप मानेंगे कि ये हिसाब तो बहुत जटिल होगा, मैं कैसे कर पाऊंगा, तो फिर वो बहुत जटिल हो ही जाएगा।
जी।
आप मानेंगे कि बहुत सरल है तो वो बात सरल हो जाती है। तो लोग अध्यात्म को पहले से ही जटिल मान लेते हैं।
जी।
पहले से ही किसी को कहें कि ध्यान करना है तो वो एकदम से जटिल बना लेगा ध्यान को। वो सोचने लगेगा लगेगा कि विश्वामित्र ऋषि ने बारह साल तक जंगल में बैठ के तपस्या किया, क्या क्या किया, और बहुत सारे जो भी ऋषि मुनि है वो कैसे कैसे कठिन तपस्या करते हिमालय में, तो ध्यान करना भी ऐसा ही होगा, ये समझ लेते हैं और वो खुद ही उसको जटिल बना लेते हैं, और जटिल बना लेते हैं तो जटिल हो जाता है।
तपस्या की। जी जी। हाँ वो जी। जी।
और तीसरा कारण इसमें हम खुद ही होते हैं। हम खुद इसलिए होते हैं कि असल में हम जानना चाहते नहीं है, जीवन में हम खुद को जानना चाहते नहीं, हम जीवन में सांत्वना चाहते हैं, हम अपना दुख को मिटाना चाहते नहीं है, हम अपने दुख की मलम पट्टी लगाना चाहते हैं, है ना।
जी।
हम ऐसे हैं, कोई महात्मा आ गया, साधु आ गया तो हम उसको पूजा पाठ करेंगे, उसको आदर सम्मान करेंगे, मगर हमारा बेटा अगर साधु के पीछे चल, चला जाए, साधु बन जाए आ, तो अब हाँ, हमारा बेटा अगर साधु बन जाए तो हम रोज आएंगे फिर कि कहाँ ये बिगड़ गया बोलेंगे, है ना।
जी। सम्मान करेंगे। जी। जी। जी वो साधु वो तो नहीं बनाते हैं, बनने नहीं देते। साधु बनने रोक जी। उसको रोकेंगे।
तो हम ऐसे लोग हैं, हम रियलिटी में हम जानना चाहते नहीं है जीवन के हम कौन हैं, क्या है। हम तो जीवन में मलम पट्टी लगाना चाहते हैं, हम तो भगवान को भी नहीं चाहते हैं, दूर से ही हम भगवान को नमस्कार करेंगे और अपना काम करने चले जाएंगे। तो ये अहंकार की बात है, क्योंकि अहंकार कभी भी जानना नहीं चाहेगा अध्यात्म को, धर्म को, खुद को।
हर एक परिचय में अहंकार होता है।
हाँ, अहंकार ये क्या है कि जब हम खुद के परिचय को जानना चाहेंगे ना, तो झूठा परिचय तो वहाँ बंद होगा, और अहंकार क्या है, झूठा परिचय है।
जी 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 झूठा परिचय।
इसलिए अहंकार कभी भी खत्म होना चाहता नहीं, इसलिए अहंकार बाधा बन के खड़ा हो जाता है और वो हमको असली परिचय हमको बनाना नहीं देता। तो ये अहंकार के कारण हम अध्यात्म को बहुत जटिल बनाते हैं और इसके आगे हम जाते नहीं।
जी। ये कि आपसे जुड़ने जुड़ने के लिए चाहने वाला लोग कैसे आपसे जुड़ सकते हैं?
हाँ, जो भी मेरे मित्र मेरे यूट्यूब में जो प्रवचन डालता हूँ तो उसको सुन के मेरे साथ जुड़ना चाहते हैं चाहते हैं तो मेरा भी ये कर्तव्य बनता है कि उनके साथ जुड़ना चाहिए, बात करनी चाहिए, उनको कुछ दिशा निर्देश देनी चाहिए।
जी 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 जी
तो उसके लिए मेरे पास अभी दो व्यवस्था है।
जी
एक व्यवस्था ये है कि आप घर बैठे ध्यान कर सकते हो, जो मैंने बनाया है, जिसको मैं कहता हूँ कि प्राइवेट गाइडेड meditation.
जी जी
तो वो वीडियोज़ के लिंक कुछ मेरे पास हैं दस पंद्रह, वो लिंक में जो भी लोग आप चाहते हैं घर बैठ के वो प्राइवेट meditation करना, तो मुझे व्हाट्सएप पर वो बात कर सकते हैं और उनको मैं उसका लिंक भेज देता हूँ।
बता सकते हैं।
हाँ, और दूसरा ये है कि मेरे साथ प्रत्यक्ष किसी ध्यान शिविर में मिल के शिविर में सहभागी आप हो सकते हैं।
जी जी जी
अभी अभी हमने ऋषिकेश में, शायद आप भी गए थे वहाँ, तो ऋषिकेश में हमने एक हफ्ते का ध्यान शिविर लगाया था वहाँ।
जी जी हाँ, मैं भी गया था। जी
तो अगला भी हम शिविर लगाएंगे, तो उसके लिए सूचना दी जाएगी कि आपको कब कहाँ होगी।
जी जी
तो वो दोनों इन्फॉर्मेशन आपको लेने के लिए आपको मेरे साथ कुछ प्राइवेट ग्रुप है व्हाट्सएप का, उसमें जुड़ना होगा।
जुड़ना। जी जी जी
वो दोनों का ग्रुप का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में वहाँ मैं दे दूँगा, तो आप वहाँ जाकर जुड़ सकते हैं।
जी
तो बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद आपको बहुत बहुत।